हेलो एवरीवन, आज का जो मेरा ये सेशन है, ये सेशन है NIMCET 24 या 25 के न्यू बैचेस के लिए, और स्पेशली 24 के स्टूडेंट्स के काफी सारे मैसेज थे। अब क्योंकि NIMCET का एग्जाम हो चुका है, एडमिशन हो चुके हैं, सीयूटी का एग्जाम हो चुका है, एडमिशंस, कॉलेज अलॉटमेंट सब हो गए। तो अब दो तरह के कैंडिडेट हैं, एक वो बच्चा जो फ्रेशर है और एक वो बच्चा जिसका कि इस बार रैंक किसी कारण से अच्छी नहीं आ पाया और वो फिर से NIMCET की तैयारी करने वाला है। तो मैं आप सब लोगों को बताना चाहूंगा कि ये जो सेशन है वो है हम लोग 16 अगस्त से, यानी ठीक इंडिपेंडेंट डे के नेक्स्ट डे से NIMCET 24 के लिए एक न्यू बैच स्टार्ट करेंगे, 25 के लिए भी होगा, और ये बैच फ्रेशर्स एंड ड्रॉपर्स दोनों के लिए होगा। इस बैच में सिलेबस किस ढंग से कवर करवाएंगे, टेस्टिंग कैसे होगी और आप लोगों को क्या-क्या बातें ध्यान रखनी है वो बताऊंगा। एक चीज याद रखिएगा, राइट टाइम पे अगर हम किसी चीज का सही एक्शन लेते हैं तो वो रिजल्ट कन्वर्ट हो सकता है, पर कई बार जब हम बहुत लेट हो जाते हैं और फिर हम ये डिसीजन लेते हैं कि अब हम स्टार्ट करें तो कई बार बहुत एक्स्ट्रा एफर्ट लगाने होते हैं। अभी भी हमारे पास लगभग 10 मंथ का टाइम है 24 स्टूडेंट के लिए, और 10 मंथ का टाइम अगर आप प्रॉपर यूटिलाइज करें तो आप लोग एक अच्छा रिजल्ट दे सकते हैं। अगर हम NIMCET 23 के पेपर को देखें या 22 के पेपर को देखें, दोनों में काफी डिफरेंस था। जहां 22 का पेपर इजीएस्ट था, वहीं 23 का पेपर बहुत टाइम कंज्यूमिंग था, बैलेंस नहीं था। तो ऐसे में आप अगर 24 एग्जाम को Target कर रहे हैं और 24 एग्जाम को अगर आप Target कर रहे हैं और आपने अगर प्रॉपर तरीके से प्रिपरेशन नहीं की, प्रॉपर समय पे अपनी टेस्टिंग नहीं की, तो कई बार हमारा रिजल्ट वो नहीं आता जो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं। हम एक्सपेक्टेशन तो करते हैं पर एफर्ट नहीं देते। स्पेशली कई सारे बच्चे जो मैं हर साल देखता हूं कि जो सेल्फ स्टडी कर रहे होते हैं और उनका कई बार रिजल्ट अच्छा नहीं आता है और फिर वो ड्रॉप लेते हैं। और उनसे जब मैं क्वेश्चन पूछता हूं, क्योंकि मेरे से रोज ही कई बच्चे कनेक्ट होते हैं, तो जब मैं उनसे ये क्वेश्चन पूछता हूं कि क्या रहा आपका रिजल्ट, क्यों, क्या वजह रही, तो उन्होंने एक ही चीज पता चलती कि एक डिसिप्लिन या कंसिस्टेंसी नहीं थी। यानी सेल्फ स्टडी में सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है स्ट्रॉन्ग कंसिस्टेंसी। अगर आपने सोचा छह घंटे पढ़ना है तो पढ़ना ही है। दूसरी बात, सेल्फ स्टडी वाले बच्चों को एक चीज जरूर बोलूंगा कि आपको अपनी टेस्टिंग जरूर करना चाहिए। अगर आप सेल्फ स्टडी में कंसिस्टेंसी के साथ पढ़ाई कर रहे हैं और आपके डाउट्स नहीं आ रहे हैं तो एटलीस्ट आप टेस्ट सीरीज को जरूर अभी से ज्वाइन करें, जिससे कि आप बहुत अच्छा परफॉर्म कर पाए। टेस्ट सीरीज में भी impetus gurukul में एक तो अभी मैंने लक्ष्य टेस्ट सीरीज स्टार्ट की है और एक सी टेस्ट सीरीज है। ये दोनों में से आप कोई भी टेस्ट सीरीज कर सकते हैं। क्या डिफरेंस है वो सब वहां पे डिटेल में दिया डिस्क्रिप्शन में, पर फिर भी कंफ्यूजन हो तो कॉन्टेक्ट नंबर जो डिस्क्रिप्शन में होते हैं उन पे आप कॉन्टेक्ट करके पता कर सकते हैं। अब बात आती है कि बैच की क्या जरूरत है, तो इसमें अभी हम लोग 16 अगस्त से जो बैच स्टार्ट होगा वो क्लासरूम कोर्स भी होगा और साथ में ऑनलाइन कोर्स भी होगा। होता क्या है कि जब हम सेल्फ स्टडी कर रहे हैं और अगर हमारे कोई डाउट नहीं आ रहे, हमारे बिल्कुल क्लियर है, तो कोई दिक्कत नहीं। पर उसमें भी एक इंपॉर्टेंट चीज है कि हमारा एक टाइम मैनेजमेंट बहुत क्लियर होना चाहिए कि हमें कितने ड्यूरेशन में अलजेब्रा, कितनी ड्यूरेशन में ट्रिग्नोमेट्री, कितनी ड्यूरेशन में कैलकुलस, कितनी ड्यूरेशन में टू डी, कितनी ड्यूरेशन में एलआर, ये सब कंप्लीट करना है। यानी बहुत छोटी-छोटी बातें जो मैं अभी आपको बताने वाला हूं, वो अगर आप टाइमली कर रहे हैं तो ठीक है, नहीं तो मैं कहूंगा बिल्कुल देर मत करिए, अभी भी समय है। तो ये जो 16 अगस्त का बैच है इसको ज्वाइन करिए। इसमें दो एंड पे पढ़ाई होगी, किस तरह से पढ़ाई होगी और कैसे हम सिलेबस को कवर करेंगे और किस तरह से हम एग्जाम को टारगेट करेंगे, मैं वो आपको बताता हूं। तो देखिए, सबसे पहले तो अगर आपका Target NIMCET 24 है तो क्या, और अगर 25 है 26 है तो क्या, ये सभी के लिए बैच यूजफुल है। पर 25 26 वालों के लिए जो न्यू बैच है वो होगा 16 अगस्त से ही, पर इसमें हम लोग करीब 3 टाइम पूरे सिलेबस को कवर करेंगे। तो और बहुत सारे बच्चे ऑलरेडी 25 26 के लिए डिफरेंट डिफरेंट बैचेस में ज्वाइन हैं, ये न्यू बैचेस हैं। अब क्योंकि सेमेस्टर एग्जाम्स हो चुके हैं तो आप इजीली ज्वाइन कर सकते हैं। तो अब मैं बात करता हूं कि अगर आपका टारगेट ईयर 24 है तो हमारे पास लगभग 10 मंथ है। इन 10 मंथ को कैसे यूटिलाइज करें, तो एक चीज याद रखिए कि NIMCET और दूसरा एक टारगेट एग्जाम हो सकता है सीयूटी, पर दोनों का सिलेबस 100% सिमिलर कर दिया है। पैटर्न में थोड़ा सा डिफरेंस है नंबर ऑफ क्वेश्चन में, पर सिलेबस सिमिलर है। तो आप सीयूटी को भी टारगेट कर सकते हैं, जिससे डीयू, जेएनयू, बीएचयू है ना, ऐसी यूनिवर्सिटी मिले। इसके थ्रू आप सीईटी, महाराष्ट्र या अदर अदर एग्जाम्स की तैयारी कर सकते हैं। NIMCET के थ्रू आप एनआईटीज की तो तैयारी करेंगे, जहां पे इतने अच्छे प्लेसमेंट हैं 30 से 40 लाख तक के। वहीं साथ में आपको हैदराबाद यूनिवर्सिटी, एचबीटीयू या आईपीयू के कॉलेज भी इसी के थ्रू मिलेंगे। अब बात आती है कि इतने समय में हम कैसे पढ़ें, और क्योंकि जो भी चीज हम पढ़ते हैं उसका रिवीजन होना बहुत जरूरी है। तो मैं किस तरह से आप इस बैच को लेके चलूंगा वो बताता हूं। नंबर वन थिंग कि आपको सिलेबस के पार्ट को कैसे कवर करना है। आपको दो एंड पे पढ़ाई करनी होगी और एवरी डे आपकी नॉर्मली 2 क्लासेस होंगी, चाहे आप ऑनलाइन कर रहे हैं या क्लासरूम करें। क्लासरूम में यह होगा कि आप मॉर्निंग से इवनिंग तक क्लासरूम में रहेंगे, जिसमें क्लासरूम की ये क्लासेस होंगी, साथ में आपकी स्टडी होगी। पर अगर आप घर पे अच्छी स्टडी कर सकते हैं, डिसिप्लिन के साथ कर सकते हैं, तो आप ऑनलाइन कोर्स के थ्रू जुड़िए। और ऑनलाइन जुड़ने के बाद भी अगर आप में डिसिप्लिन नहीं आ रहा, देखिए ऑनलाइन के साथ डिसिप्लिन बहुत इंपॉर्टेंट है, नहीं आ रहा है एंड then no problem, आप क्लासरूम में शिफ्ट हो सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं। उस केस में ऑनलाइन और ऑफलाइन की क्लासरूम की फी में डिफरेंस जो है वो पे करना होता है, जो आप यहाँ की टेक्निकल टीम को कॉन्टेक्ट करके पता कर सकते हैं। तो अब बात आती है, कई बच्चों का एक क्वेश्चन होता है कि सर ऑनलाइन में डाउट कैसे होंगे। सर मैं एक चीज आपको बताना चाहूंगा, अगर आप impetus gurukul के साथ हैं तो आपके डाउट जो भी होंगे उससे टेन टाइम तो मैं वैसे ही बताता हूं। यानी मुझे एक आदत है, मैं हमेशा बोलता हूं जब भी मैं कोई टॉपिक स्टार्ट करूं आपको जो भी डाउट आ रहे हैं एक पेज पे लिख लीजिए, और उसके बाद जब वो टॉपिक एंड की तरफ जाएगा आप देखोगे जो आपके डाउट थे वो तो हो ही गए, पर आपने उससे भी कई दस गुना ज्यादा सीखे, चीजें सीखी। स्पेशली मैं एक बात बोलूंगा कि अगर आप impetus gurukul ज्वाइन कर रहे हैं तो ये केवल सब, ये प्लेटफॉर्म सबसे पहले तो एक नॉलेज ओरिएंटेड प्लेटफॉर्म है। मतलब आप केवल रैंक के लिए नहीं, रैंक के साथ साथ आप अपनी नॉलेज बढ़ाएंगे, आपको कुछ याद नहीं करना है, हर चीज को समझना है, लॉजिक बनाना है, और डेफिनेटली आपकी लाइफ में भी बहुत चेंजेस आएंगे। नॉर्मली हम जो टेस्ट सीरीज में जितनी क्लास देते हैं लोग उतनी क्लास तो पूरे साल में लेते होंगे, मैं बता दूं, क्योंकि टेस्ट सीरीज में भी जो Test paper होते हैं वीकली, वो Test paper के लाइव एनालिसिस भी होते हैं, यानी प्रिंटेड सॉल्यूशन के साथ साथ लाइव एनालिसिस भी होते हैं। फिर जो मैं Study Material देता हूं वो क्लास में डिस्कस होता है, यानी ऑनलाइन की क्लास जब आप अटेंड करते हैं तो जो मटेरियल आ रहा है वो डिस्कस होता है। इसका मतलब आपके डाउट का कोई क्वेश्चन ही नहीं बचता। तो अब हम पढ़ेंगे कैसे? तो हम दो एंड पे पढ़ेंगे, एक एंड पे हम एल्जेब्रा पढ़ेंगे, एक एंड पे हम ट्रिग्नोमेट्री पढ़ेंगे, यानी मॉर्निंग और इवनिंग क्लास होगी। अब मान लीजिए कभी आप लाइव क्लास नहीं देख पाते, या कई बार ऐसा होता है कि बच्चे एक टॉपिक को लाइव में करते हैं और एक को बाद में रिकॉर्डेड फॉर्म में भी आप देख सकते हैं। एक तो ये होगा, तो आपको इस तरह से मिलेंगे। दूसरा, जब एल्जेब्रा और ट्रिग्नोमेट्री कवर हो जाएगी तो हम फिर कैलकुलस और टू डी को कवर करेंगे, राइट, और फिर उसके बाद वेक्टर और स्टैटिस्टिक्स को करेंगे। अगर इसको मैं पूरे पूरे प्रोग्राम को देखूं तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि जनवरी, वो सॉरी, ये अगस्त से लेके अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी एंड तक मेरी कोशिश होगी कि आपको मैथ्स का सिलेबस हो जाए। बट ऐसा मत सोचिए कि केवल मैथ्स का ही होगा, मैथ्स के साथ साथ, और पैनिक भी नहीं होना, एक टॉपिक नॉर्मली मैं दस पंद्रह क्लास में पढ़ाता हूं आराम से, इसलिए दो एंड पे पढ़ाई करवाता हूं कि आप धीरे धीरे पढ़ें, कंसेप्ट बनाएं, प्रैक्टिस करें, मतलब आपको किसी और चीज की जरूरत ही नहीं, आपको भटकना बंद हो जाएगा। कई बार क्या होता है कि जब हम कर रहे होते हैं सेल्फ स्टडी तो हमारे हर दिन के डाउट आते हैं, चैलेंजिंग क्वेश्चंस आ जाते हैं, फिर हम एक टॉपिक को कई बार बहुत ज्यादा टाइम देते हैं, किसी को कम देते हैं, ऐसा नहीं, किसको कितना टाइम देना है। जैसे मान लो इंडाइसेस लॉग है तो तीन दिन में कंप्लीट कर लीजिए, क्वाड्रेटिक इक्वेशन तो करीब आठ दस दिन में करिए। आठ दस दिन का मतलब पूरे दिन नहीं, तीन चार घंटे की प्रैक्टिस। एपीजीपी प्रोग्रेशन बड़ा टॉपिक है तो डिपेंड करता है, डिटर्मिनेंट मैट्राइसेस वन वीक में हो जाएगा, सेट थ्योरी वन वीक में हो जाएगा, बट पीएनसी प्रोबेबिलिटी में एक महीना लगेगा। और इतना टाइम जो मैं बोल रहा हूं इतना टाइम दूंगा भी।
तो आप इतना कुछ सीखेंगे कि आपका उससे रिजल्ट तो आएगा, साथ में नॉलेज भी बढ़ेगी। अगर आपने याद हो तो थ्री इडियट देखी है, जिसमें एक ही चीज समझाई थी, अगर आपने देखा हो कि वो आमिर खान का जो करेक्टर है वो ये है कि उसने पढ़ाई भी की, टॉप भी किया, पर पढ़ाई नॉलेज ओरिएंटेड होना चाहिए। पढ़ाई का पर्पज ये हो कि आपको उससे क्या नया आप सीख रहे हैं। इसीलिए आप आज देखें तो impetus gurukul के जो बच्चे एनआईटीज में जाते हैं, एक तो नंबर ऑफ स्टूडेंट एनआईटीज में सबसे ज्यादा impetus gurukul के ही होते हैं। किसी भी एनआईटीज में जब आप जाएंगे तो आपको पता चलेगा। एक चीज। नंबर सेकंड थिंग, प्लेसमेंट में सबसे हाईएस्ट प्लेसमेंट impetus gurukul के बच्चे लेते हैं, क्योंकि बहुत कुछ सीख के जाते हैं, वो पढ़ाई उनको आगे तक काम आती है। और लाइफ तो चेंज होती ही है। कहीं पे भी पहले दिन से लेके आखिरी दिन तक मैं नहीं कहूंगा कि याद करना है, दिन भर बैठ के रट्टा मारना ये सब मत करो, उस सब का कोई फायदा नहीं। अब जैसे क्या होता है कि ऐसे में आप बाई चांस हो सकता है रैंक ले भी आए, पर आपको आगे भी बहुत सर्वाइव करना है। तो इस तरह से हम एक एक करके टॉपिक स्टार्ट करेंगे। तो जब ये 16 से बैच स्टार्ट होगा तो जैसे सेट थ्योरी, पीएनसी, प्रोबेबिलिटी ये स्टार्ट होगा, फिर, फिर उसके बाद ट्रिग्नोमेट्री चलेगा, इस ऑर्डर में ही मैं पढ़ाता हूं। फिर कैलकुलस, टू डी, और वो जब क्लासरूम आप ज्वाइन कर लोगे ऑनलाइन तो मैं आपको पूरा डिटेल में बताऊंगा। बट पैरेलली ये जो 6 महीने में आपको मैथ्स करवाई जाएगी, पैरेलली आपको एलआर और क्वांट भी करवाई जाएगी, यानी वीक में 2 क्लासेस जो हैं आपकी लगभग क्वांट की भी होंगी। क्वांट में एक चीज होती है, क्या होता है, जैसे मैंने मान लो कोडिंग डिकोडिंग पढ़ाया तो एक ही क्लास में कवर हो जाएगा, ब्लड रिलेशन पढ़ाया तो 2 क्लास में होगा, थोड़ा बड़ा टॉपिक है, पजल टेस्ट पढ़ाया 2 क्लास में हो जाएगा, डायरेक्शन सेंस एक क्लास में, तो जैसे 12 टॉपिक्स लिखे हैं तो 15-16 क्लासेस में एलआर कंप्लीट होगा, एंड सेम थिंग क्वांट भी लगभग 15-20 क्लास में हो जाएगा। तो पैरेलली जैसे जैसे हम मैथ्स बढ़ाएंगे वैसे वैसे पैरेलली एलआर और क्वांट भी इस बार करेंगे, यानी जनवरी एंड तक आप लोगों का मैथ्स के साथ साथ क्यूए एलआर भी कंप्लीट होगा। और आपको एक क्लास और 1-2 घंटे देना और इसका Study Material साथ में देते जाएंगे, तो आपके ये क्वेश्चन की सर कौन सी बुक करनी है उसकी भी कोई कंफ्यूजन नहीं। करना चाहें तो आपको मैं सजेस्ट कर दूंगा कौन सी बुक करना है, पर उसकी जरूरत नहीं। फिर बात करते हैं कंप्यूटर की। कंप्यूटर की भी वीक में 1 क्लास आपसे स्टार्ट करवा दी है, तो उससे यह होगा कि जनवरी एंड होते होते तक आप ना केवल maths, maths, LR, quant plus computer तीनों कवर कर लेंगे। और Study Material में इंग्लिश की भी पोर्शन रहता है। अब इंग्लिश का केवल 4% रोल है, पर वो भी मटेरियल में रहता है। तो अब क्या होगा कि जनवरी एंड तक आप पूरा सिलेबस कर लेंगे, फिर आपके पास फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई और अगर जून में एग्जाम हुआ तो 4 से 5 महीने रिवीजन के मिलेंगे, जो मैं भी करवाऊंगा, आप भी करेंगे। और फिर टेस्ट सीरीज की परफॉर्म की, अ, फ्रीक्वेंसी बहुत हाई हो जाएगी, वीक में आप लगभग सातों दिन टेस्ट देंगे। ऐसा भी होगा कि आप दिन में 2 भी टेस्ट दें। और अभी जब ये आप ये बैच ज्वाइन करेंगे तो आपको 3 टेस्ट अभी से मिलेंगे, जिसमें आपको एक स्पीड टेस्ट मिलेगा, नंबर 2 एफएलटी फुल लेंथ टेस्ट मिलेंगे और टॉपिक वाइज टेस्ट मिलेंगे। जो टॉपिक चल रहा है उसका टेस्ट होगा, करंट टॉपिक का। फुल लेंथ टेस्ट का मतलब है 120 क्वेश्चन का ही टेस्ट होगा, जिसमें 50 क्वेश्चन मैथ्स के होंगे। मैथ्स में वो पोर्शन जो क्लास में होता जाएगा वो क्यूमुलेटिव पैटर्न पे होगा। 40 एलआर के होंगे, 20 कंप्यूटर के होंगे, वो पोर्शन जो कंप्यूटर में कवर है, और 10 इंग्लिश के होंगे। यानी आपको अभी से पूरी फुल पेपर देने की आदत होगी। स्पीड टेस्ट का पर्पज है कि बेसिक कंसेप्ट आपके कितने स्ट्रांग है, उससे आपकी स्पीड का पता चलेगा। अब अगर आप ये पूरा बैच ज्वाइन करते हैं तो इसके साथ आपको किसी और चीज की जरूरत नहीं है, सब कुछ इसमें कवर होगा, डिटेल में सारी चीजें होंगी, सारी चीजें इतनी डिटेल में पढ़ाई जाएंगी कि आप समय रहते हुए सारी चीजें कवर भी करेंगे, टेस्टिंग भी करेंगे, और कहीं पे आप लैक कर रहे हैं तो उसको समय रहते हुए ठीक भी करेंगे। पर अगर आपको लगता है कि आप सेल्फ स्टडी बहुत अच्छे से कर रहे हैं तो मैं कहूंगा आप टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हैं। लक्ष्य टेस्ट सीरीज ज्वाइन करेंगे तो उसमें तीनों मिलेंगे, और सी टेस्ट सीरीज ज्वाइन करेंगे तो इन टेस्ट के साथ साथ आपको Study Material का पार्ट भी इंक्लूड होता जाएगा। वो आप मुझसे या हमारी impetus gurukul की टीम से बात करके उसका भी डिफरेंस समझ सकते हैं। आप व्हाट्सएप मैसेज करिए तो आपको पता चल जाएगा, सारी चीजें बता दी जाएंगी। तो ये एक तरीका है, आप समय रहते हुए एक्शन लीजिए, क्योंकि देखिए नंबर ऑफ सीट्स, हर एक का सपना होता है कि टॉप एनआईटी में जाएं, कि त्रिची में जाएं, सूरतकल में जाएं, इलाहाबाद में जाएं, पर क्या होता है कि सीट्स इतनी कम है तो, और दूसरा आप बीटेक वाला बच्चा भी कॉम्पिटिट कर रहा है। इसके अलावा लास्ट ईयर के एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बाद बीबीए, बीकॉम, जिसका भी ग्रेजुएशन में 1 ईयर मैथ्स या 1 सेमेस्टर मैथ्स या स्टेटिस्टिक्स है वो भी एलिजिबल हो गया। तो अब एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया थोड़ा और सिंपल हो गया, हो सकता है इस साल और रिलैक्सेशन दे। तो ऐसे में नंबर ऑफ अपेयरिंग कैंडिडेट बढ़ रहे हैं, कंपटीशन बढ़ रहा है, बच्चे ड्रॉप भी ले रहे हैं क्योंकि वो कंप्रोमाइज नहीं कर रहे हैं। तो ऐसे में आप इस बात को समय रहते हुए एक्शन लीजिए कि आपकी पढ़ाई प्रॉपरली हो। तो इस तरह से हम लोग आपके पूरे सिलेबस को टाइमली कवर करवाएंगे, टाइमली रिवीजन होगा, क्विक रिवीजन होगा। और देखिए ऐसा नहीं है, कई बच्चे पूछते हैं सर जो आप हमेशा फास्टेग कोर्स करते हैं वो होगा कि नहीं, या ये होगा कि नहीं होगा, पर जितना समय कम होता जाता है आपके ऊपर प्रेशर बढ़ता जाता है, क्योंकि हर बच्चे को एग्जाम तो उसी डेट पर देना है जिस डेट पर 2 साल पहले वाला पढ़ने वाला बच्चा हो या जिस डेट पर आज कोई पढ़ने वाला बच्चा हो, तो हर एक बच्चे को एग्जाम उसी डेट पे देना है। अब मान लीजिए कोई बच्चा आज पढ़ना चालू करता है, उसके बाद 10 महीने, कोई 3 महीने बाद करता है उसके पास 7 महीने, कोई 6 महीने बाद करता है उसके पास केवल 4 महीने। तो जितना समय कम होगा आपका ऊपर उतना बर्डन और प्रेशर आएगा, और जितना ज्यादा समय होगा, अगर आज मैं देखूं तो मेरे पास 26 के बैच के रजिस्टर्ड बच्चे भी हैं, 25 के भी कई सारे बैच हो गए, और 24 के तो काफी, हर महीने बैच स्टार्ट होता है। पर हर महीने जब बैच स्टार्ट होता है तो कई बच्चे पूछते हैं कि सर डिफरेंस क्या आता है। मैं बोलता हूं डिफरेंस कुछ भी नहीं है, जो पहले से पढ़ रहा है वो एक क्लास पढ़ के भी उस, उसके लिए एक क्लास बहुत होती है, पर अब जो बच्चे पढ़ेंगे उनको 2 क्लास करनी पड़ेगी। आगे जाके जो बैच होगा उसमें हो सकता है 3-3 क्लास भी हो, क्योंकि अगर मैं बोलता हूं न्यू बैच तो इसका मतलब है आपका सिलेबस उस इस अकॉर्डिंग पूरा होगा।
तो आपके ऊपर बर्डन बढ़े। अब जैसे जो पिछले महीने बैच स्टार्ट हुआ था उनका सिलेबस दिसंबर में हो जाएगा, जो इस महीने होगा उनका जनवरी में, जो नेक्स्ट मंथ होगा उसका फरवरी में, तो आपको बाद में रिवीजन का भी टाइम कम मिलता है। तो ऐसे में अगर आपने मान लो राइट टाइम पे राइट एक्शन लिया तो आपको उसका फायदा मिलेगा। और अगर आप impetus gurukul से जुड़े हैं तो not only rank, not only knowledge, आप बहुत कुछ चीजें लर्न करेंगे और आपके पास ऑप्शंस रहेंगे। तो आप सबसे पहले अगर आपको लगता है कि आप एकदम नहीं आ सकते, ऑनलाइन ज्वाइन करिए, ऑनलाइन में अच्छी से पढ़ाई हो रही है, घर पे रहिए, नहीं हो रही देन शिफ्ट करिए, टेक्निकल टीम से बात करके क्या डिफरेंसेस हैं, क्या क्या आपको करना होगा, पर आप समय रहते हुए एक्शन जरूर लीजिए। तो ये 16 अगस्त का जो बैच है आपके लिए बहुत बेनिफिशियल है। जो बच्चे इस साल NIMCET का एग्जाम दिए थे या सीयूईटी का एग्जाम दिए थे और किसी भी कारण से उनकी रैंक अच्छी नहीं आई है, भले प्रिपरेशन किए, उनको भी बोलूंगा कि अगर ड्रॉप लेने का कंफ्यूजन है, कंफ्यूज मत होइए। देखिए ड्रॉप के लिए ना मैं बोलता हूं लेना चाहिए ना नहीं लेना चाहिए, मैं बोलता हूं आपकी लाइफ है, आप डिसाइड करिए। जिस साल को बचाने की आप कई बार कोशिश करते हैं उससे आपकी पूरी लाइफ बनने वाली है। यानी अगर आप अपने अगले 50 साल देख रहे हो तो ये एक साल छोटा समय, अगर आप एक आध साल देख रहे हैं तो ये बड़ा समय। ये इन्वेस्टमेंट है, वेस्टेज नहीं। कई बोलते हैं बच्चे के साथ एक साल खराब हो जाएगा, मैं बोलता हूं खराब नहीं, this is investment in your life. और इन्वेस्टमेंट जितना अच्छा होगा रिटर्न उतने अच्छे मिलेंगे। तो ध्यान रखिए कि आप अपने हिसाब से प्लान करिए क्या करना है, पर एक्शन लीजिए, और जो भी एक्शन लीजिए मेहनत करे बिना आपको रिजल्ट नहीं मिलेगा। तो सबसे याद रखिए मेहनत का कोई सब्स्टिट्यूशन नहीं है। कंसिस्टेंसी और रेगुलरिटी, जब हमारे, जब हम क्लास ज्वाइन करते हैं तो एक कहीं ना कहीं रेगुलरिटी आ जाती है। इनफैक्ट टेस्ट सीरीज से भी जो बच्चे जुड़े होते हैं वो भी एक रेगुलर प्लान में, क्योंकि टेस्ट सीरीज वाले बच्चों को Test paper में के लाइव सॉल्यूशन मिलते हैं, नेक्स्ट वीक में टेस्ट में क्या ऐड होगा वो बताया जाता है और उस ऑर्डर में वो पढ़ाई करते हैं, जिससे उनकी सिस्टमेटिक पढ़ाई होती है। तो जो भी मॉड आप ज्वाइन करना चाहें कर सकते हैं। जो कहीं कोई कंफ्यूजन हो तो टेक्निकल टीम को आप मैसेज करिए, आपको वो सारी इंफॉर्मेशन देंगे जिससे आपका कोई भी कंफ्यूजन हो वो दूर हो जाएगा। Thank you and all the best.